hlw dosto, I am vinay Tyagi, welcome back to the my YouTube channel online vinay. तो गाइज, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने आधार कार्ड में अगर currection करना चाहते हैं, जैसे कि नेम, डेट ऑफ Birth या फिर जेंडर या फिर अपना एड्रेस, तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होने वाली। ये सब कुछ आप अपने Mobile Phone या फिर अपने लैपटॉप की मदद से घर बैठे कर सकते हैं बिना किसी आईडी या फिर कहीं भी जाए हुए। तो ये सब करना है कैसे, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा ए टू जेड। तो इस वीडियो को करते हैं शुरू और चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो गाइज, इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने Mobile Phone या फिर अपने लैपटॉप में या फिर अपने कंप्यूटर स्क्रीन में गूगल क्रोम ओपन करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है my aadhar. जैसे आप my aadhar पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करेंगे, यहाँ पे आपको न्यू वेबसाइट देखने को मिल जाएगी U I D A dot G O V dot in. इस पर आपको my aadhar पे क्लिक कर लेना। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके पास वेबसाइट का जो है यू आर एल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, नीचे आपको स्क्रॉल करना है डाउनलोड आधार का, जहाँ पे आपको क्लिक कर देना। जैसे ही आप डाउनलोड आधार पे क्लिक करेंगे, आप आधार के न्यू वेबसाइट my aadhar पे यहाँ पे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपको रीडायरेक्ट होने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको सबसे पहले लॉगिन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर और आपसे कैप्चा मांगा जाएगा, जिसे आपको फिलअप करके लॉगिन कर लेना है। तो आपको लॉगिन कैसे करना है मैं आपको बता दूं। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है, नीचे आपको कैप्चा डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके Mobile Phone पे एक ओटीपी चला जाएगा, जिसे आपको यहाँ पे फिलअप करना है और आपको लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं आप अपने डैशबोर्ड पे यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, आपको ऑनलाइन अपडेट सर्विस का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे ऑनलाइन अपडेट सर्विस पे आपको यहाँ पे आधार अपना अपडेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको पहले हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको update aadhar ऑनलाइन का एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपसे यहाँ पे कुछ प्रोसेस मांगेगा। यहाँ पे प्रोसेस टू update aadhar पे आपको क्लिक कर देना है, जो आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको न्यू पेज पे रिडायरेक्ट हो जाना है। तो यहाँ पे आपसे कई सारे परमिशन पूछे जाएंगे, जैसे कि आपको यहाँ पे जो भी अपने आधार में अपडेट करना है उस पर आपको टिक करना है। ध्यान दें, आप उसी पे टिक करना है जिस पे आपको अपडेट करना है, या वरना किसी को नहीं, और आपको किसी पे भी क्लिक करने की आवश्यकता नहीं है। तो मैं यहाँ पे आपको नेम और डेट ऑफ Birth currection करके बताता हूँ। अगर आपको एड्रेस करना है तो आप एड्रेस पे सिर्फ क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे न्यू पेज पे चले जाते हैं। जैसे आपको यहाँ पे आपको आपका पुराना नेम है जो देखने को मिल जाएगा, नीचे आपको आपको ना न्यू नेम जो है टाइप कर देना है, आपको जो भी currection करना है। वहाँ पे आपको currection करते हुए ध्यान देना है कि आपको जो नेम है इंग्लिश में तो ठीक है, आपको नीचे देख लेना आपका हिंदी में जो नेम आ रहा है वो भी ठीक आ रहा है कि नहीं, नहीं तो आपको उसे भी ठीक कर लेना है।
तो मैं यहाँ पे पहले फटाफट यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा जो है नेम यहाँ पे फिलअप हो चुका है। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको कई सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है। इसमें से आप कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। आपको ध्यान देना आपका डॉक्यूमेंट जो है पीडीएफ फाइल में होना चाहिए और आपका जो भी है वो एक एमबी के नीचे होना चाहिए। और आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको यहाँ से अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप में यहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। मेरा डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे अपलोड हो चुका है सक्सेसफुली। तो इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, आपने दूसरा जो भी आप तो यहाँ से आपको अपना डॉक्यूमेंट जो है सक्सेसफुली अपलोड करके यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, दूसरा आपने जो भी ऑप्शन आपने एडिट करने के लिए सेलेक्ट किया होगा उस पर आप चले जाएंगे, नहीं तो आपको प्रीव्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे Birth भी अगर चेक की क्लिक किया है तो मुझे यहाँ पे अपना Birth जो है सेलेक्ट कर लेना है, जो भी मैं यहाँ पे currection करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे सब पहले यहाँ पे ईयर आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको मंथ, उसके बाद आपको डेट। जैसे आप अपना Birth सेलेक्ट कर लेंगे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप अपना डेट ऑफ Birth आप सही से यहाँ पे आपको फिलअप कर लेना है। उसके बाद आपको अपना जो है डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना है। डॉक्यूमेंट में आप यहाँ पे मार्कशीट या फिर आप कोई भी आईडी अपलोड कर सकते हैं जिसमें आपका Birth आपका मेंशन हो और इसमें आपको दिया गया हो, जैसे आप वोटर आईडी या फिर अपना कुछ भी यहाँ पे मेन कर सकते हैं या फिर पैन कार्ड। तो आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू अपलोड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना जो है टेंथ का मार्कशीट में अपलोड कर रहा हूँ तो इसे अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही यहाँ पे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे प्रीव्यू के ऑप्शन में चले जाएंगे, जहाँ पे आपने जो जो संशोधन किया है उसे आपको मिला लेना है। एक बार ध्यान दें, आप सब कुछ मिला लेने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और अगर यहाँ पे आपको कुछ भी अगर गलत हो तो आप अपडेट कर सकते हैं प्रीव्यू में। इसके बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पे मुझे जो जो अपडेट किया है यहाँ पे मुझे सब कुछ देखने को मिल सकता है। अगर आप अपडेट करना चाहते हैं कुछ तो यहाँ पे यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो आपको दोनों नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे जिस पे आपको टिक करके यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे मेन पेज पे चले जाएंगे। यहाँ पे आपको यहाँ पे टिक करना और उसके बाद आपको मेक पेमेंट करना है, जिससे आप पेमेंट के ऑप्शन पे चले जाएंगे। तो आपको पेमेंट करना कैसे करना मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो आपको पेमेंट करने के लिए कुछ नहीं करना, पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना, उसके बाद आपको मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना। जैसे आप मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे आप इसके पेमेंट के ऑप्शन पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आपको पेमेंट करने के लिए आप यूपीआई से इजीली पेमेंट कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग यूपीआई सभी यूज करते हैं या फिर आप कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो भी चलाते हैं फ़ोन पे, गूगल पे, वहाँ पे आपको क्लिक करना, अपना मोबाइल नंबर डालना है, उसे वेरीफाई करना, उसके बाद आपको मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे आपके फ़ोन पे या फिर गूगल पे जो भी ऑप्शन आपने डाला है उस पर आपको एक पेमेंट का ऑप्शन चला जाएगा, जहाँ पे आपको अपने वो ऐप में जाके यहाँ पे आपको पेमेंट कर देना है अपना यूपीआई पिन डाल के। तो मैं यहाँ पे कर दिया हूँ और मेरा जो है पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है मेरे Mobile Phone में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी जल्दी हो जाएगा। तो एक दो मिनट आपको वेट कर लेना है। आप देख सकते हैं मेरा पेमेंट जो है सक्सेसफुली हो चुका है। इसके बाद आपका जो है आधार यहाँ पे अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है और यहाँ पे आपको एक रसीद मिलेगा जिसे आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट नंबर का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं मेरा जो है आधार कार्ड सक्सेसफुली यहाँ पे हो चुका है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं देता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।